नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। हम लोग eduteria के new book NCERT Aadhar series में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच देखेंगे, जिसमें दिया हुआ सौ प्रश्नों का फुल डिटेल सॉल्यूशन करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों का संग्रह है, तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। कथनों पर विचार कीजिए कि पूर्ण चंद्र को लगभग हर एक पंद्रह दिनों में एक बार देखा जा सकता है। दूसरा, सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी अन्य वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती है उसे खगोलीय पिंड कहते हैं। और इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो कथन बी हो जाएगा, केवल दो हो जाएगा। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी अन्य वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती है खगोलीय पिंड कहते हैं, लेकिन पूर्ण चंद्र ग्रह लगभग हर एक पंद्रह दिनों में देखा जा सकता है, ये सही नहीं है। सही कथन को चुने। सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी जो है वो तीसरा ग्रह है, बिल्कुल सही। पृथ्वी छठा सबसे बड़ा ग्रह है, ये गलत है। पृथ्वी का आकार गेंद के समान है, ये भी गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, बी, केवल एक। सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी तीसरा ग्रह है, आकार में यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है, यही कारण है कि इसके आकार को भू आभ कहा जाता है। भू आभ का अर्थ होता है पृथ्वी के समान आकार। कथनों पर विचार करें और सही कथन क्या है वो बताएं। सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाते हैं, ये गलत है। सूर्य से दूरी के सही क्रम बृहस्पति, शनि, नेपच्यून, यूरेनस, ये भी गलत है। तो आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक है और ना तो दो है। हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह है और सूर्य से दूरी के अनुसार बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून है। सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार अंग्रेजी अंग्रेजी में ग्रहों के नाम याद रखने का आसान तरीका है कि my very efficient mother just serve us nuts. सौरमंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य के चक्कर लगाते हैं और ये रास्ते दीर्घवृत्ताकार में फैले हुए ये कक्षा कहलाते हैं। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक है और अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में इसे केवल अठासी दिन लगते हैं। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है क्योंकि इसका आकार एवं आकृति लगभग पृथ्वी के समान है। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि मिलान कीजिए नेपच्यून। नेपच्यून की अगर हम बात करें तो यह है तेरह, यूरेनस की अगर हम बात करें तो इसका है सत्ताईस, बृहस्पति का कितना है तो अगर हम बृहस्पति की बात करें तो लगभग तिरपन, और मंगल की बात करें तो ये कितने हैं दो। ये सभी जो है वो क्या है, उपग्रह है। और बुध का उपग्रह कितने हैं तो बुध का जीरो है। शुक्र की अगर हम बात करें तो वो जीरो है। पृथ्वी का तो एक जानते हैं, चंद्रमा है तो एक है। शनि की बात करते हैं तो शनि का काफ़ी ज़्यादा है, लगभग सौ प्लस है। यूरेनस की बात करते हैं, यूरेनस की तो यूरेनस की कितनी है तो सत्ताईस है। और नेपच्यून की बात करते हैं तो तेरह है। नेपच्यून की बात हम करते हैं तो कितना है, नेपच्यून के तेरह उपग्रह है। तो आंसर जो हमारे पास होगा वो हो जाएगा ए।
कथन एवं कारण का प्रश्न है कि पृथ्वी से हमें चंद्रमा को केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, बिल्कुल सही। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग सत्ताईस दिन में पूरा करता है, ये भी सही है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, कथन कारण सही है और कारण कथन का सही भी व्याख्या है। कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन को चयन कीजिए। केवल गंगा नदी के मुहाने पर सुंदरबन डेल्टा स्थित है, ये गलत है। उत्तर अमेरिका विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है एवं यह दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल से जुड़ा है जिसे पनामा जल संधि कहते हैं, यह भी गलत है। आंसर हो जाएगा एक और दो दोनों गलत है। महानदी गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये नदियां अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती है। बंगाल की खाड़ी में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर सुंदरबन डेल्टा स्थित है। उत्तर अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है और यह दक्षिण अफ्रीका से एक संकरे स्थल से जुड़ा है जिसे पनामा जल संधि कहा जाता है। कथनों पर ध्यान दें और सत्य कथन कौन है वो बताए। एशिया से केवल कर्क रेखा गुजरती है, ये गलत है। अफ्रीका से केवल कर्क रेखा एवं विषुवत रेखा गुजरती है, गलत है। मकर रेखा केवल अफ्रीका एवं दक्षिण अमेरिका से होकर गुजरती है, ये भी गलत है। तो आंसर हो जाएगा सी, ये तीनों कथन जो है वो गलत है। कर्क रेखा और भूमध्य रेखा दोनों एशिया से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भूमध्य रेखा से लगभग साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में स्थित है। अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिससे होकर तीनों प्रमुख अक्षांश भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा जो है वो गुजरती है। भूमध्य रेखा महाद्वीप के लगभग मध्य से होकर गुजरती है और इसे लगभग दो हिस्सों में बांट देती है, यानी काट देती है। अगला है कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि सत्य कथन कौन सा है। तो ग्रीक भाषा में बायोस का अर्थ जीवन होता है, बिल्कुल सही है। ग्रीक भाषा में लिथास का अर्थ है भूपर पट्टी होता है, तो ये गलत है। ग्रीक भाषा में ह्यूडर का अर्थ पत्थर होता है, ये भी गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा वो ए केवल एक है। ग्रीक भाषा में लिथास का अर्थ जो है वो क्या होता है, पत्थर होता है। एटमास का अर्थ बाष्प होता है, ह्यूडर का अर्थ जल होता है और बायोस का अर्थ जो होता है वो जीवन होता है। कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन कौन है ये बताइए। उपग्रह अपने ग्रहों के साथ साथ सूर्य की भी परिक्रमा करते हैं, बिल्कुल सही है। चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का एक तिहाई, ये गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा बी, केवल दो। हमारी पृथ्वी के पास केवल एक उपग्रह है चंद्रमा, इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है। कितना? एक चौथाई। और यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह पृथ्वी के बहुत जो है वो नज़दीक है। उपग्रह एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। किन ग्रहों के कोई भी उपग्रह मौजूद नहीं है? तो बुध को तो हम जानते हैं कि जीरो है और शुक्र का भी जो है वो जीरो है। तो आंसर हो जाएगा वन और फोर, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्योंकि नेपच्यून की अगर हम बात करते हैं तो नेपच्यून के तो तेरह उपग्रह है और यूरेनस के लगभग कितना है, सत्ताईस है।
कथनों पर विचार कीजिए। कथन है कि जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से दूर जाते हैं अक्षांश रेखाओं का आकार बढ़ता जाता है। दूसरा है कारण क्या है कि पृथ्वी की आकृति ध्रुव पर थोड़ी चपटी होती है, तो कारण तो सही है, कथन सही नहीं है। आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा, केवल कारण सही है। जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से दूर जाते हैं अक्षांशों का आकार घटता जाता है। कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन कौन है वो बताइए। ग्रीनविच से पूर्व के स्थानों का समय ग्रीनविच समय से पीछे होता था, पश्चिम के स्थानों का समय आगे होता है, ये गलत है, इसके अपोजिट होता है। पृथ्वी अपने अक्ष यानी काल्पनिक पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती, ये सही है। चूँकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है तब वह स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है उनका समय ग्रीनिच समय से आगे होता है तथा जो पश्चिम है उनका समय जो है वो पीछे होता है। कथन पर विचार करें और सत्य कथन के बारे में बताएं। भारत में साढ़े बिरासी डिग्री पश्चिम को मानक यामोत्तर माना गया है। प्रत्येक समय क्षेत्र पंद्रह डिग्री अक्षांश तक के क्षेत्र को घेरता है। ये दोनों जो है वो गलत है। आंसर जो हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो। भारत में साढ़े बिरासी डिग्री पूरब को मानक यामोत्तर माना गया, ना कि पश्चिम। यह यामोत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। इसे भारतीय मानक समय के नाम से भी जाना जाता है। सही कथन को चुनें और बताएं कि कौन सा कथन सही है। पृथ्वी पर एक डिग्री के अंतराल पर अक्षांश रेखा की संख्या 180 होती है, गलत है। पृथ्वी पर एक डिग्री के अंतराल पर देशांतर रेखा की संख्या 360 होती है, बिल्कुल सही है। पृथ्वी पर एक डिग्री के अंतराल पर अक्षांश रेखा की संख्या एक सौ उनासी होती है, ये गलत है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो डी हो जाएगा। पृथ्वी पर एक डिग्री के अंतराल पर अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी होती है? अक्षांश रेखाओं की अगर हम संख्या की बात करें तो 179 होती है और पृथ्वी के एक डिग्री के अंतराल पर देशांतर रेखाओं की संख्या 360 होती है और पृथ्वी के एक डिग्री के अंतराल पर अक्षांश की संख्या जो होती है वो होती है एक सौ छियासी। अक्षांश रेखा रेखाओं की संख्या एक सौ उनासी होती है जबकि अक्षांश की संख्या एक सौ इक्यासी होती है। जहां अक्षांश एक बिंदु कोण को दर्शाता है वही अक्षांश रेखा बिंदुओं से मिलने वाली रेखा को दर्शाता है। अक्षांश यानी समानांतर रेखाओं से भिन्न सभी देशांतरीय यामोत्तर की लंबाई समान होती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि सही कथन को चुनें। आइए देखते हैं। ग्लोब का वह वृत्त जो तापमान को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं, ये गलत है। सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा में पृथ्वी की गति को घूर्णन कहते हैं, ये गलत है। सही जवाब हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो सही है। पृथ्वी की गति दो प्रकार की है, घूर्णन एवं परिक्रमण। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है और सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। अगला है कथन पर विचार कीजिए और असत्य कथन को चुनें। असत्य कथन को चुनना है। तो दक्षिण अयनांत की स्थिति तेईस सितंबर की होती है, गलत है। विषुव की स्थिति इक्कीस मार्च से बाईस सितंबर की होती है, यह भी गलत है। उत्तर अयनांत की स्थिति इक्कीस जून की होती है, यह सही है। तो आंसर जो हो जाएगा सत्य कथन चुनना है तो पहला दूसरा जो है वो असत्य है। इक्कीस मार्च से तेईस सितंबर, इक्कीस मार्च से इक्कीस मार्च और सॉरी इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर का जो स्थिति होता है वो विषुव कहा जाता है और इक्कीस जून की स्थिति को उत्तर अयनांत कहा जाता है। बाईस दिसंबर की स्थिति को दक्षिण अयनांत कहा जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर अयनांत की स्थिति पर विचार कीजिए और सही कथन क्या है वो बताइए। तो सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबता सीधी पड़ती है, ये गलत है। उत्तरी ध्रुव सूर्य की ओर झुका होता है, सही है। इक्कीस जून को इन क्षेत्रों में सबसे छोटे दिन होते हैं, ये गलत है। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल दो सही है। इक्कीस जून को उत्तरी गोलार्ध उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका है, सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है। इसके परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में उष्मा अधिक प्राप्त होती है। ध्रुवों के पास वाले क्षेत्र में कम उष्मा प्राप्त होती है क्योंकि वहाँ सूरज की किरणें तिरछी पड़ती है। उत्तर ध्रुव सूरज की तरफ झुका होता है तथा उत्तरी ध्रुव रेखा के बाद वाले भाग पर लगभग छः महीने तक लगातार जो है वो दिन रहता है। चूँकि उत्तरी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में सूरज की रोशनी प्राप्त होती है, इसलिए विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है। इक्कीस जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। कथनों पर विचार कीजिए और बताइए सही कथन क्या है। सड़क, वर्षा वन तथा उद्योगों आदि के वितरण दर्शाने वाले मानचित्र को थीमेटिक मानचित्र कहा जाता है, बिल्कुल सही है। जिन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में राष्ट्र स्तर पर सहमति हो उसे रूढ़ प्रतीक कहा जाता है, ये गलत होता है। आंसर हो जाएगा केवल एक। नेक्स्ट प्रश्न है, कथनों पर विचार कीजिए। उत्तर अमेरिका विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है, तो ये गलत है। तीसरा जो है वो सबसे बड़ा महाद्वीप है। उत्तर अमेरिका दक्षिण अमेरिका से पनामा जल संधि द्वारा जुड़ा है, तो बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कथन पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा कथन सत्य है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, ये गलत है। बछेंद्री पाल विश्व की पहली महिला थी जिसने एवरेस्ट पर कदम रखा, ये भी गलत है। जापान की जुंको तबई विश्व की पहली महिला थी जिसने 16 मई 1975 को 16 मई 1975 को एवरेस्ट पर कदम रखा था। बछेंद्री पाल जो है वो भारत की पहली महिला थी जिसने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट पर अपना कदम रखा था। सहारा रेगिस्तान या मरुस्थल में विषुवत रेखा गुजरती है, ये भी गलत है। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, सभी जो है वो गलत है। कथन पर विचार कीजिए और सही कथन को चुनिए। आइए देखते हैं, अटलांटिक महासागर विश्व का सबसे तीसरा सबसे बड़ा महासागर है, गलत है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है, यह सही है। प्रशांत महासागर के चारों ओर केवल ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिणी अमेरिका एवं यूरोप स्थित है, यह भी गलत है। आंसर हो जाएगा सी। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर, यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त प्रशांत महासागर में स्थित है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका इसके चारों ओर स्थित है। नेक्स्ट है, भारत की स्थिति के संदर्भ में सही क्या है? तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी तथा सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश से अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी तथा संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। तो आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा।
कथन पर विचार कीजिए, सही कथन। संयुक्त राज्य अमेरिका में सात एवं कनाडा में छः मानक समय है। विश्व का सबसे ऊंची शिखर ट्रांस हिमालय पर्वत पर स्थित है, ये गलत है। पहला जो सही है, आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। नदियों के उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम बताएं। उत्तर से दक्षिण की ओर तो होगा चेनाब, रावी, नर्मदा, तापी, कावेरी। चेनाब, रावी, नर्मदा, तापी एवं कावेरी। तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी। कथन पर विचार कीजिए और सत्य कथन क्या है वो बताइए। केवल बांग्लादेश, चीन एवं पाकिस्तान से भारत के पांच राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश की सीमा लगती है, गलत है। त्रिपुरा चारों तरफ बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ये गलत है। आंसर जो हो जाएगा डी, ना तो एक और ना तो दो सही है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि महासागरीय संहति में प्रपर्टी की मोटाई महाद्वीपीय संहति की मोटाई से अधिक होती है, तो ये गलत है। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका एवं मैग्नीशियम जैसे खनिजों से बनी है, ये भी गलत है। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ना तो एक और ना तो दो सही है। एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक, एक के ऊपर एक संकेंद्रीय परतों से बनी है। पृथ्वी के सतह की सबसे ऊपरी परत को परपट्टी कहते हैं। यह सबसे पतली परत होती है। यह महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर एवं समुद्री सतह से केवल 5 किलोमीटर तक का है। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका एवं एलुमिना जैसे खनिजों से बनी है, इसलिए इसे सी एल यानी सिलिका, एल माने एलुमिना कहा जाता है। महासागर में परपट्टी मुख्यतः सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी है, इसलिए इसे सी में मतलब सी से सिलिका तथा एम आई से मैग्नीशिया कहा जाता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन बताइए। अमावस्या के दिन चंद्रमा की सतह पर मौजूद पर्वत, मैदान एवं गड्ढे की छाया देखा सकता है, गलत है। ये पूर्णिमा के दिन देखा जा सकता है। ज्योमेट्री का अर्थ पृथ्वी का मापन होता है, सही है। नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 20 जुलाई अठारह सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा, ये गलत है। अठारह सौ उनहत्तर नहीं, उन्नीस सौ उनहत्तर होगा। तो आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, सी, एक और तीन गलत है, दो जो है वो सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन क्या है वो बताइए। तो कथन है अंतर्वेदी अग्नि शैलों का आकार ठंडा होने के पश्चात जो है वो महीन दानों की तरह हो जाती है, ये गलत है। अंतर्वेदी आग्नेय शैल धीरे धीरे ठंडा होता है, ये सही है। तो आर सत्य है, ए जो गलत है, ऑप्शन जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं, कथनों पर विचार कीजिए, असत्य कथन को चुनना है, असत्य कथन को। तो दक्कन पठार बेसाल्ट शैलों से बना है, बिल्कुल सही है। आग्नेय शैल को द्वितीयक शैल भी कहते हैं, ये जो है वो गलत है। ग्रेनाइट एवं बेसाल्ट प्राथमिक शैल के उदाहरण है, ये सही है। बेसाल्ट अंतर्भेदी आग्नेय शैल जबकि ग्रेनाइट बहिर्भेदी आग्नेय शैल का उदाहरण है, ये गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा दूसरा एवं फोर, दूसरा एवं फोर किसमें है, तो वह सी में है। सी जो है असत्य कथन है।
अगला प्रश्न है कि फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर का अर्थ पर्यावरण होता है। फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर का अर्थ होता है पर्यावरण। दूसरा, उच्च ताप एवं दाब के कारण चिकनी मिट्टी संगमरमर में एवं चूना पत्थर स्लेट में परिवर्तित हो जाती है। सही आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो जो है वो सही होता है। पर्यावरण यानी इन्वायरमेंट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द इन्वायरोनेर या इन्वायरोनेरर से हुई, जिसका अर्थ है पड़ोस। आग्नेय एवं अवसादी शैल उच्च ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो सकती है। उदाहरण के लिए चिकनी मिट्टी स्लेट में व चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है। कथन पर विचार कीजिए और असत्य कथन कौन सा है वो बताइए। हिमाचल हिमाद्री के दक्षिण में स्थित है, ये तो सत्य है। महानदी कावेरी तापी एवं कृष्णा नदी का मुहाना बंगाल की खाड़ी में है, ये जो है वो गलत है। पश्चिम तटीय मैदान पूर्वी तटीय मैदान की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक चौड़े है, ये भी गलत है। आंसर जो हो जाएगा सी, दो और तीन हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कथन पर विचार करना है और असत्य कथन कौन सा है वो चुनना है। तो आइए चुनते हैं। नेपाल की सीमा उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम एवं उत्तराखंड से लगती है, सही है। भूटान की सेवा केवल पश्चिम बंगाल, सिक्किम एवं अरुणाचल प्रदेश में लगती है, ये गलत है। भूटान पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम में भी लगती है। बांग्लादेश की सीमा केवल पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा एवं असम में लगती है। बांग्लादेश पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम में लगती है। तो आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। असत्य जो है केवल दो और तीन है, पहला तो सही है। पारितंत्र को परिभाषित किया जा सकता है। आंसर हो जाएगा बी, जीवधारियों को आपसी संबंध एवं पर्यावरण के बीच का संबंध जिसमें वे रहते हैं। कथन पर ध्यान दीजिए और सत्य कथन के बारे में बताइए। पृथ्वी के आयतन का केवल पंद्रह प्रतिशत हिस्सा ही क्रोड है, सही है। परपट्टी के ठीक नीचे मेटल होता है जो उनतीस सौ किलोमीटर की गहराई तक फैला है, यह भी सही है। लैटिन शब्द सेडिमेंटम का अर्थ रूप परिवर्तन होता है, ये जो है वो गलत है। सेडिमेंट्री मतलब लैटिन शब्द सेडिमेंट है जिसका अर्थ जो होता है वो क्या होता है, स्थिर होता है। तो आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा सही है, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन कौन है वो बताइए। आंतरिक ग्रह जो सूर्य के बहुत नज़दीक है गैस और तरल पदार्थों से बने हैं, ये गलत है। आंतरिक ग्रह में केवल बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल आते हैं, ये सही है। बाह्य ग्रह जो सूर्य से बहुत दूर है वे चट्टानों से बने हैं, गलत है। बाह्य ग्रह में बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून आते हैं, ये सही है। तो आंसर जो हो जाएगा पहला और तीसरा ऑप्शन सी हो जाएगा। कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन के बारे में बताइए। अपने स्थान से ध्रुव तारे का कोण मापकर अपने स्थान के देशांतर को जाना जा सकता है, तो ये जो है वो गलत है। प्रत्येक समय क्षेत्र 15 डिग्री देशांतर तक के क्षेत्र को घेरता है, ये सही है। आंसर जो हो जाएगा बी, केवल दो हो जाएगा। मृदा परिच्छेदिका से में ऊपर से नीचे का सही क्रम क्या है, तो जो आंसर हो जाएगा वो होगा ह्यूमस वनस्पति के साथ ऊपरी मृदा, उसके बाद बालू गाद क्ले के साथ उपमृदा, अपक्षयित चट्टानी पदार्थ और जनक चट्टानें। आंसर हो जाएगा एक, दो, तीन, चार हो जाएगा। कथन पर विचार कीजिए और कथन सही कौन है वो बताइए। पृथ्वी, शुक्र, बृहस्पति एवं मंगल को पार्थिव ग्रह या आंतरिक ग्रह कहा जाता है, तो ये जो है वो गलत है। सबसे ज़्यादा जो है वो चंद्रमा की संख्या शनि एवं यूरेनस के पास है, तो ये गलत है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन की डी, ना तो एक ना तो दो। पार्थिव ग्रह या आंतरिक ग्रह कहा जाता है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये सबको पार्थिव ग्रह कहा जाता है। और बाह्य ग्रह बृहस्पति, शनि, यूरेनस एवं नेपच्यून को कहा जाता है। सबसे ज़्यादा चंद्रमा की संख्या शनि का तो है, लेकिन यूरेनस के पास नहीं, उसके बाद बृहस्पति के पास है। कथन पर विचार कीजिए और असत्य कथन को चुनिए कि कौन है इसमें से असत्य कथन। क्षुद्र ग्रह मंगल एवं बृहस्पति के मध्य पाया जाता है, ये तो सही है। भारतीय मानक समय उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एवं तेलंगाना से होकर गुजरती है, तो ये गलत है। कर्क रेखा एवं मकर रेखा के मध्य स्थित क्षेत्र को शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं, ये भी गलत है। क्षुद्र ग्रह मंगल बृहस्पति के मध्य पाया जाता है। कर्क रेखा मकर रेखा के मध्य स्थित क्षेत्र को उष्ण कटिबंधीय कहते हैं, ना कि शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, बी, केवल दो एवं तीन। जीव मंडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन क्या है वो बताइए। जीव मंडल में स्थल के अलावा जल तथा वायु का सीमित भाग सम्मिलित है, सही है। जीव मंडल के प्राणियों को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, तो ये जो है वो गलत है। जीव मंडल के सभी परिमंडल आपस में एक दूसरे को प्रभावित किए बिना पारस्परिक क्रिया करते हैं, ये भी गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा केवल एक जो है वो सही है। स्थल मंडल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सत्य है वो बताइए। स्थल मंडल अनेक प्लेटों में विभाजित होता है जिन्हें स्थलमंडलीय प्लेट कहते हैं, सही है। स्थलमंडलीय प्लेटों की गति के कारण पृथ्वी सतह पर परिवर्तन होता है, ये भी जो है सही है। स्थलमंडलीय प्लेट पृथ्वी के अंदर पिछले हुए मैग्मा के कारण कभी-कभी धीमी गति से चारों ओर घूमती है, ये गलत है। तो आंसर हो जाएगा ए, केवल एक और तीन। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सत्य है वो बताइए। जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में घटित होते हैं उन्हें एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं, तो ये जो है वो गलत है। जो बल पृथ्वी के सतह पर उत्पन्न होते हैं उन्हें एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं, ये भी गलत है। तो आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक और ना तो दो सही है। प्लेट के गति के कारण पृथ्वी के सतह पर परिवर्तन होता है। पृथ्वी की गति को उन बलों के आधार पर विभाजित किया गया है जिनके कारण ये गतियां उत्पन्न होती है, और जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में घटित होते हैं उन्हें अंतर्जनित बल एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं, और जो बल पृथ्वी के सतह पर उत्पन्न होते हैं उन्हें बहिर्जनिक यानी एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। अंतर्जनित बल कभी-कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं। निम्न में से कौन सा आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी की सतह पर अत्यधिक हानि होती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा कौन सा? तो भूकंप और ज्वालामुखी, भूस्खलन नहीं, बी हो जाएगा, केवल एक और दो हो जाएगा। जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में घटित होते हैं उन्हें अंतर्जनित बल यानी एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं, एवं जो बल पृथ्वी के बाहर उत्पन्न होते हैं इसे बहिर्जनक यानी एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। अंतर्जनित बल कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं तो कभी धीमी गति। भूकंप एवं ज्वालामुखी जैसी आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी के सतह पर अत्यधिक हानि होती है। भूकंप के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सत्य है वो बताइए। भूपर्पट्टी के नीचे वह स्थान जहां कंपन आरंभ होता है उद्दाम केंद्र कहलाता है, बिल्कुल सही। उद्गम केंद्र के भू सतह पर उसके निकटतम स्थान को अभिकेंद्र कहते हैं, ये भी सही। अधिकेंद्र के निकटतम भाग में सर्वाधिक हानि होती है, तो ये भी सही है। ये तीनों सही है। अभिकेंद्र से दूरी बढ़ने के साथ भूकंप की तीव्रता धीरे धीरे बढ़ती है, ये गलत है। तो आंसर हो जाएगा केवल एक, दो और तीन सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा। भूकंपीय तरंगों के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा सत्य है वो बताइए। पी तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती है, ये जो है वो गलत है। एस तरंगे जो है अनुदैर्ध्य तरंगे होती है, ये भी गलत है। एल तरंगों को पृष्ठीय तरंग कहा जाता है, ये सही है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, ए, केवल एक और दो जो है वह सत्य है, तीन सही है। भूकंपीय तरंग जो होती है वो तीन तरह की होती है। अगर पी तरंगे है तो ये जो होगा वो क्या होगा, अनुदैर्ध्य तरंगे होगा, और एस तरंगे जो होगा वो क्या होगा, अनुप्रस्थ तरंगे होगा, और एल तरंगे जो होगा वो क्या होगा, पृष्ठीय तरंगे होगा। क्या होगा, पृष्ठीय तरंगे होगा। ये तीनों तरंग को ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भूकंप की तीव्रता को किस स्केल में मापा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रिएक्टर स्केल पे मापा जाता है। कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन को बताइए। पृथ्वी के सतह पर शैलों के टूटने की क्रिया को अपरदन कहते हैं, गलत है। भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों को द्वारा होने वाले क्षय को अपक्षय कहते हैं, गलत है। तो आंसर हो जाएगा ना तो एक और ना ही दो हो जाएगा। अपक्षय एवं अपरदन नामक दो प्रक्रमों द्वारा दृश्य भूमि लगातार विघटित होती रहती है। पृथ्वी के सतह पर शैलों के टूटने से अपक्षय की क्रिया होती है। अब भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले क्षय को अपरदन कहते हैं। नदी के कार्य के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सत्य है वो हमें बताइए। तो आइए देखते हैं कौन सा सही है। नदी के जल में अदृश्य भूमि का अपरदन होता है, गलत है। जब नदी किसी खड़े ढाल वाले स्थान से अत्यधिक कठोर शैल या खड़े ढाल वाली घाटी में गिरती है तो यह कैनियन का निर्माण करती है, यह भी गलत है। नदी मैदानी भागों में विसर्व का निर्माण करती है, यह सही है। तो आंसर हो जाएगा केवल तीन जो है वो सही है। नदी के जल से दृश्य भूमि का अपरदन होता है। जब नदी किसी खड़े ढाल वाले स्थान से अत्यधिक कठोर शैल या खड़े ढाल वाली घाटी में गिरती है तो यह जलप्रपात बनाती है। जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वह मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है। नदी के इन्हीं बड़े मोड़ों को विसर्व जो है वो कहते हैं।
अगला है, विसर्प के किनारों पर लगातार अपरदन एवं निक्षेपण शुरू हो जाने से विसर्प लूप के सिरे निकट आ जाते हैं, एक अलग संरचना का निर्माण करते हैं। वो संरचना क्या है? तो वो है चाप झील। क्या है? चाप झील। नेक्स्ट प्रश्न है, सूची एक और सूची दो के साथ सही सुमेलित करें। एक तरफ जलप्रपात का नाम है, एक तरफ स्थिति है। एंजल जलप्रपात जो है वो दक्षिण अमेरिका वेनेजुएला में है। नियाग्रा जलप्रपात जो है वो कनाडा तथा संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर है और विक्टोरिया जो है जाम्बिया एवं जिम्बाब्वे की सीमा पर है। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी। नदी के उत्थित तटों को कहते हैं, उत्थित तटों को क्या कहते हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तटबंध कहते हैं। नदी मार्ग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन के बारे में बताइए। तो समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदी का प्रवाह धीमा होकर कई अन्य धाराओं में विभाजित हो जाता है, जिसे सरिताएं कहा जाता है। ये गलत है। केवल उन्हीं मुहानों पर डेल्टा का निर्माण होता है जहां पर अवसादों का संग्रहण होता है। ये सही है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो। समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदी का प्रवाह धीमा हो जाता है तथा नदी अनेक धाराओं में विभाजित हो जाती है, जिनको वितरिका कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वितरिका, ना कि सरिताएं। समुद्री तरंगों के कार्य के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन जो है वो कितने कथन सत्य है ये हमें बताइए। तो समुद्री तरंगें लगातार शैलों से टकराकर दरार का निर्माण करती है। यही दरार समय के साथ चौड़ी एवं बड़ी होकर तटीय मेहराब का निर्माण करते हैं। ये गलत है। समुद्री गुफाओं के समय के साथ बड़े होते होते जाने के कारण में केवल छत ही बचती है, जिसे समुद्री गुफा कहते हैं। ये भी गलत है। समुद्री तरंगों द्वारा लगातार अपरदन के कारण तटीय मेहराब की छत भी टूट जाते हैं, केवल दीवारें ही बचती है, जिन्हें समुद्री भृगु कहते हैं। यह भी गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। आइए इसके बारे में डिटेल जानते हैं कि समुद्री तरंगों के अपरदन एवं निक्षेपण तटीय स्थलाकृतियाँ बनाते हैं। समुद्री तरंगें लगातार शैलों से टकराती रहती है, जिससे दरार विकसित होती है। समय के साथ ये बड़ी और चौड़ी होती जाती है। इनको समुद्री गुफा कहते हैं। इन गुफाओं के बड़े होते जाने पर इनमें केवल छत ही बचती है, जिससे तटीय मेहराब बनते हैं। लगा, लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देता है और केवल दीवारें बचती है। दीवारें जैसी इन आकृतियों को स्टैक कहते हैं। समुद्री जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर उठे हुए शैलीय तटों को समुद्री भृगु कहते हैं। समुद्री तरंगे किनारों पर अवसाद जमा कर समुद्री पुलिन का निर्माण करती है। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि समुद्री तरंगे किनारों पर अवसाद जमा कर खाली स्थान का निर्माण करती है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, समुद्री पुलिन का निर्माण करती है। हिमनद के द्वारा लाए गए पदार्थ जैसे छोटे छोटे शैल, रेत एवं तलछट मिट्टी निक्षेपित होने से किस प्रकार की स्थलाकृति का निर्माण होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हिमनद हिमोढ़। सूची एक और सूची दो को सुमेलित करते हैं। आइए देखते हैं। छत्रक शैल, छत्रक शैल जो है वो ऐसी संरचना है जिसका आधार संकीर्ण एवं शीर्ष विस्तृत होते हैं। बालू टिब्बा जो है वो रेगिस्तान में पवन के बहाव के रुकने से रेत द्वारा निर्मित स्थलाकृति है। और लोएस की बात करते हैं तो पवन एवं हल्के बालू के कण जिसे पवन द्वारा अत्यधिक दूर ले जाकर विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित करते हैं। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी।
नेक्स्ट प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें और कितने कथन सत्य है वो बताइए। तो पृथ्वी पर सभी जीव जीवित रहने के लिए वायुमंडल पर निर्भर हैं, बिल्कुल सही। यह सूर्य के किरणों के हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करता है, यह भी सही। यह वह वायु राशि है जिसने पृथ्वी के तापमान को रहने योग्य बनाया है, यह भी सही है। आंसर हो जाएगा सभी तीनों सही है। वायु में प्रचुरता से मिलने वाली तीसरी गैस कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आर्गन है। नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन ऐसी दो गैसें हैं जिससे वायुमंडल का बड़ा भाग बना है। Carbon dioxide, helium, ozone, argon एवं हाइड्रोजन कम मात्रा में पाई जाती है। इन गैसों के अलावा धूल के छोटे छोटे कण भी हवा में मौजूद होते हैं। नाइट्रोजन वायु में सर्वाधिक पाए जाने वाली जो है वो गैस है। आर्गन की अगर हम बात करें तो जीरो दशमलव नौ तीन परसेंट जो है वो पाए जाते हैं। वायु चक्र के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें और बताएं कि कौन सा कथन सही है। तो वायु गर्म होती है तो फैलती है एवं हल्की होकर ऊपर उठ जाती है, सही है। जब वायु ठंडी होती है तो सघन और भारी होकर नीचे आ जाती है, ये भी सही है। तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, एक और दो दोनों जो है वो सही हो जाएगा। एक और दो दोनों सही हो जाएगा। निम्न में सर्वप्रथम खाली स्थान का बढ़ा हुआ आयतन पृथ्वी पर मौसम तथा जलवायु को प्रभावित करता है। सही आंसर हो जाएगा ए, सी ओ टू का बढ़ा हुआ आयतन पृथ्वी के मौसम तथा जलवायु को परिवर्तन करता है। सूची एक और सूची दो को मिलान कीजिए। एक तरफ वायुमंडलीय परत है, एक तरफ विशेषताएं हैं। अगर क्षोभ मंडल की बात करें तो ये मौसमी घटनाओं का रंगमंच है। समताप मंडल की बात करें तो ये जो है ओजोन परत की प्राप्ति है। अगर हम बात करते हैं मध्य मंडल की तो ये क्या है, तो उल्का पिंडों का विनाश है। क्या है, उल्का पिंडों का विनाश है। अगर हम आयन मंडल की अगर बात करते हैं तो ये क्या है, तो आयन मंडल जो है वो रेडियो संचार के लिए आवश्यक है। और बहिर्मंडल की अगर हम बात करते हैं तो बहिर्मंडल जो है वो क्या है, तो ये है बहिर्मंडल हीलियम एवं हाइड्रोजन की प्राप्ति है। तो आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। आंसर कौन सा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि बात दिग्दर्शी का कार्य क्या है। बात दिग्दर्शी का कार्य क्या है? आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, सी, वायु की दिशा को दर्शाना। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा कथन जो है वो सत्य है। तो वायुमंडल का तापमान केवल दिन और रात में ही बदलता है, ये गलत है। तापमान के वितरण को आतपन प्रभावित नहीं करती है, ये भी गलत है। आतपन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर बढ़ता है, ये भी गलत है। आंसर है उपयुक्त में से कोई नहीं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा कथन सत्य है। अधिक तापमान वाले क्षेत्रों में आकाश बादल युक्त एवं मौसम आर्द्र होता है, तो ये गलत है। कम तापमान वाले क्षेत्रों में आकाश बादल रहित होता है, ये सही है। तो आंसर जो हो जाएगा वो बी, केवल दो जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पवनों के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन बताइए। व्यापारिक पश्चिमी एवं पूर्वी पवनें अस्थायी पवनें कहलाती है, बिल्कुल सही है।
स्थानीय पवनें छोटे से क्षेत्र में प्रतिदिन चलती रहती है, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा कौन सा? तो सी, एक और दो दोनों। पवनों के मुख्यतः तीन प्रकार में विभाजित किए जाते हैं, अस्थायी, मौसमी और स्थानीय। अस्थायी, व्यापारिक, पश्चिमी एवं पूर्वी पवनें अस्थायी पवनें है, ये वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती है। मौसमी पवनें, ये पवनें विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है। उदाहरण के लिए भारत में मौसमी पवनें हैं, मानसूनी पवनें हैं। स्थानीय पवनें, ये पवनें किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती है। उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्री समीर। आर्द्रता के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा सही है। तो अधिक गर्मी के कारण वायुमंडल में आर्द्रता की मात्रा घट जाती है, यह गलत है। अत्यधिक ठंड के मौसम में वायुमंडल में आर्द्रता की मात्रा बढ़ जाती है, यह भी गलत है। आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो जो है वो सही है। किसी वायुदाब पेटी को हॉर्स अक्षांश भी कहा जाता है। किस वायुदाब पेटी को हॉर्स अक्षांश कहा जाता है? आंसर हो जाएगा बी, उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी को। उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी को हॉर्स अक्षांश भी कहा जाता है। पृथ्वी पर जल के वितरण के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन बताइए। तो पृथ्वी की सतह को दो तिहाई भाग जल से ढका हुआ है, तो ये गलत है। पृथ्वी पर मौजूद संपूर्ण जल के वितरण में से बर्फ छत्रक के रूप में केवल तीन परसेंट मौजूद है, ये भी गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो सही है। पृथ्वी की सतह तीन चौथाई भाग जल से ढका हुआ है। अगर महासागर की बात करें तो यह है संतानवे दशमलव तीन परसेंट। बर्फ छत्र की बात करें तो जीरो टू दशमलव जीरो परसेंट, टू परसेंट है। भूमिगत जल की बात करें तो जीरो जीरो दशमलव छः आठ है। और झीलों के अलबन अलबन जल जो है वो क्या है, कितना है, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो नाइन इसी तरह का है। तो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो मृत सागर इजराइल एवं जॉर्डन की सीमा पर स्थित है, ये सत्य है। बाकी जो है वो असत्य है। निम्न कथनों पर विचार करें और बताएं कि सही उत्तर कौन सा है। तो आइए देखते हैं। महासागरीय सतह पर जल लगातार उठता और गिरता रहता है, जिन्हें तरंगे कहते हैं, ये बिल्कुल सही है। सुनामी का एकमात्र कारण भूकंप है, ये गलत है। 2003 में भारत के तटीय क्षेत्र में आए सुनामी के कारण अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इंदिरा पॉइंट डूब गया था, ये गलत है। आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो केवल एक सही हो जाएगा। अगला है, कथन पर विचार करें और असत्य कथन कौन है ये बताएं। सहारा मरुस्थल माली, नाइजीरिया, सूडान जैसे ग्यारह देशों में फैला है, तो ये जो है वो गलत है। सहारा मरुस्थल का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का लगभग पाँचवें हिस्से के बराबर, ये भी गलत है। तो दोनों जो कथन है वो असत्य है। तो हो जाएगा कौन सा, तो हो जाएगा सी, एक और दो दोनों है। सहारा का रेगिस्तान के बारे में जानते हैं, यह विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है और यह लगभग आठ दशमलव पाँच लाख वर्ग किलोमीटर में फैला है, वर्ग किलोमीटर में फैला है। भारत का क्षेत्रफल का बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। सहारा रेगिस्तान ग्यारह देशों में घिरा है। यह देश है अल्जीरिया, चाड, मिस्र, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia और पश्चिमी जो है वो सहारा है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी, एक और दो दोनों असत्य है। कथन पर विचार कीजिए और असत्य कथन के बारे में बताइए। तो शीत ध्रुवीय प्रदेशों को टुंड्रा वनस्पति में मांस और लाइकेन सम्मिलित है, ये गलत है। ये जो कथन है वो सत्य है। क्या है? सत्य है। ब्रह्मा कमल एक लेटेक्स प्रदान करने वाली वनस्पति है, ये गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा केवल दो जो है वो असत्य है। कम वर्षा वाले शुष्क प्रदेशों में कटीली झाड़ियाँ एवं गुल्म उगते हैं। इस प्रकार के क्षेत्रों में पौधों की जड़ें गहरी होती है। बाष्पोत्सर्जन से होने वाली आर्द्रता की हानि को घटाने के लिए इन पेड़ों की पत्तियां कांटेदार और मोमी सतह वाली होती है। शीत ध्रुवीय प्रदेशों को टुंड्रा वनस्पति में मांस और लाइकेन सम्मिलित है। ब्रह्म कमल एक औषधीय बूटी होती है। तो आंसर हो जाएगा बी। कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन कौन है वो बताइए। तो कारगिल सिंधु नदी के बाईं ओर जबकि लेह सिंधु नदी की दाईं ओर अवस्थित है, बिल्कुल सही है। दोहरा गोम्पा सिक्किम में स्थित प्रसिद्ध बौद्ध मठ है, ये गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक जो है वो सही है। कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन बताइए। सिंधु नदी जम्मू कश्मीर से होकर गुजरती है। अशोक नदी सिंधु नदी के बाईं तरफ से मिलने वाली सहायक नदी है। तो दोनों कथन जो है वो गलत है, तो ना तो एक और ना ही दो सही है। कथन पर विचार कीजिए और सत्य कथन को बताइए। गिद्ध की मृत्यु हेतु एस्पिरिन अथवा इबुप्रोफेन जैसी पीड़ानाशी दवाइयाँ जिम्मेदार है, तो ये जो है वो सही है। विश्व की वनस्पति के मुख्य प्रकारों को तीन वर्गों में रखा जा सकता है, वन, घास स्थल एवं टुंड्रा। तो ये जो है वो गलत है। आंसर जो हो जाएगा केवल दो। क्या हो जाएगा? केवल दो। भारतीय उपमहाद्वीप में जिन पशुओं का उपचार डिक्लोफिनेक, एस्पिरिन तथा इबुप्रोफेन जैसी पीड़ानाशी से किया जाता था, उनके उपमार्जन उपरांत गिद्ध की किडनी खराब होने से मर रहे थे। पशुओं पर इन औषधियों के उपयोग करने पर प्रतिबंध लगाने के प्रयास किए जा रहे हैं तथा आरक्षित स्थान पर गिद्ध के प्रजनन के प्रयास किए जा रहे हैं। अगला है कथन पर विचार कीजिए और सही कथन क्या है वो बताइए। आइए देखते हैं कौन सा है। तो सी I T I S का विस्तार है the conservation of international trade in endangered species of wild fauna and flora है। सी टी एस का मुख्य उद्देश्य वन प्राणियों एवं पौधे के नमूनों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से उनके जीवन की रक्षा करना। तो दूसरा कथन जो है वो सही है। तो आंसर हो जाएगा केवल बी सही है। सी I T S का है the convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora होता है। वर्तमान और भविष्य की पीढ़ी के लिए एक या एक से अधिक पारितंत्रों की पारिस्थितिकी एकता की रक्षा के लिए निर्धारित किए गए प्राकृतिक क्षेत्र को कहा जाता है। आंसर हो जाएगा ए, राष्ट्रीय उद्यान। कथन पर विचार कीजिए और सही कथन को चुनिए।
सामान्यतः संसाधनों को प्राकृतिक और मानव निर्मित में वर्गीकृत किया गया है, ये गलत है। तीव्र ढालों पर मृदा अपरदन रोकने हेतु समुच्च रेखीय जुताई, जबकि पहाड़ी ढालों पर मृदा अपरदन रोकने हेतु वैदिका फॉर्म पद्धति के द्वारा कृषि सबसे उपयुक्त उपाय है, तो ये भी गलत है। आंसर हो जाएगा ना तो एक और ना तो दो हो जाएगा। कथन पर विचार कीजिए और सही कथन कौन सा है ये बताइए। मृदा परिच्छेदिका में ऊपर से तीसरा क्रम अपक्षयित चट्टानी पदार्थ का होता है। भूस्खलन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका प्रतिधारी दीवार का निर्माण है। आंसर हो जाएगा केवल एक जो है वो सही है, ए सही हो जाएगा। भूस्खलन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका वनस्पति आवरण में वृद्धि है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन क्या है वो हमें बताइए। तो आइए देखते हैं कौन सा सही है। केरल सब केवल समय मृदा परिच्छेदिका की मोटाई को निश्चित करता है, तो ये जो है वो गलत है। केवल वनस्पति जात, प्राणी जात ह्यूमस निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं, सही है। केवल उच्चावच तुंगता ही मृदा के संचय को निर्धारित करते हैं, यह भी सही है। आंसर हो जाएगा डी, केवल दो और तीन। प्रयोगशाला में विकसित मछली के मांस के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? आंसर हो जाएगा सी, सेलुलर कृषि। अंतरिम बजट में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया था 2024 में? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रक्षा मंत्रालय को। हाल ही में भारत सरकार द्वारा किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का दर्जा दिया गया? आंसर हो जाएगा सी, सूरत हवाई अड्डा को। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट द्वारा प्रकाशित किया गया है। आंसर हो जाएगा ए, विश्व आर्थिक मंच। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा बी, जेनिक सिनर ने। किसने? जेनिक सिनर ने। चिनाब नदी के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा सही है वो बताइए। तो चिनाब नदी काराकोरम रेंज से निकलती है, गलत है। थिरोट इसकी सहायक नदियों में से एक है, सही है। रतले जल विद्युत परियोजना चिनाब नदी पर स्थित है, यह गलत है। आंसर जो हो जाएगा केवल दो हो जाएगा। चिनाब नदी काराकोरम रेंज से नहीं निकलती है, यह हिमालय में चंद्र और भागा नदियों के संगम से उत्पन्न होता है। उत्सर्जन के संदर्भ में हाइब्रिड वाहनों और पारंपरिक वाहनों के बीच अंतर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है वो सही है? तो हाइब्रिड वाहन समग्र कम उत्सर्जन का उत्पादन करते हैं, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। भारत में हिम तेंदुए जनसंख्या आकलन रिपोर्ट के बारे में सही कथन ज्ञात कीजिए। तो कौन सा सही कथन है? तो एस पी ए आई कार्यक्रम भारत में हिम तेंदुओं की आबादी को आकलन करने के उद्देश्य से पहला अभ्यास था, ये बिल्कुल सही है। एस पी ए आई अभ्यास ने भारत में हिम तेंदुओं की आबादी 818 दर्ज की है, जो कि ये गलत है। रिपोर्ट के अनुसार जम्मू कश्मीर 477 के साथ आगे हैं, उसके बाद लद्दाख है, ये भी गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा केवल एक सही है।
रिपोर्ट जारी किया गया है, जिसमें भारतीय वनस्पति संस्थान द्वारा समन्वित चार साल के लंबे वैज्ञानिक अभ्यास में जंगल में लगभग कितने 718 हिम तेंदुओं को अनुमान लगाया गया है। लद्दाख में जो है वो 777 के साथ सबसे आगे, इसके बाद उत्तराखंड जो है, उसके बाद जो है वो उत्तराखंड में है कितना है 128 है, उत्तराखंड में 128 नहीं 124 है। हिमाचल प्रदेश में इक्यावन है, अरुणाचल प्रदेश में 36 है, सिक्किम में इक्कीस है, जम्मू कश्मीर में नौ है। भारत में वैश्विक हिम तेंदुए की आबादी का 10 से 15 परसेंट हिस्सा है। हाल ही में किस मंत्रालय ने the Indian economy a review शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वित्त मंत्रालय। चित्री मुहाना कहाँ स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केरल में स्थित है चित्री मुहाना। सी केयर्स वेब पोर्टल जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया है, किस क्षेत्र से जुड़ा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कोयला क्षेत्र से जो है वो जुड़ा है। संपीड़ विवाह के संदर्भ में हिंदू विवाह अधिनियम 1955 का उद्देश्य निम्नलिखित में किस एक को विनियमित करता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, रिश्ते की निषिद्ध डिग्री के भीतर विवाह। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन जो सही है वो बताइए। तो डिजिटल डिटॉक्स पहल जो हाल ही में खबरों में दिखी राज्य बिहार से जुड़ी है, गलत है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया अत्यधिक प्रौद्योगिकी उपयोग से उत्पन्न मानसिक स्वास्थ्य चुनौतियों को समाधान करने के लिए डिजिटल डिटॉक्स पहल की शुरुआत की है, यह भी गलत है। आंसर हो जाएगा ना तो एक और ना ही दो हो जाएगा। हाल ही में हाल ही में किस भारतीय सेलिब्रिटी को संयुक्त अरब अमीरात का गोल्डन वीजा प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आनंद कुमार को। कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा जो कथन है वो सही है। कथन पहला जो है वो पांचवें राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के अनुसार 2019 से इक्कीस से एनीमिया की व्यापकता में वृद्धि हुई है, चौवन दशमलव एक परसेंट तक से उनसठ दशमलव एक परसेंट वृद्ध महिलाओं में पंद्रह से उन्नीस साल में, तो ये जो है वो बिल्कुल सही है। वृद्ध महिलाओं में आयरन से भरपूर फोर्टी फोर्टिफाइड खाद्य पदार्थों का सेवन पंद्रह से उन्नीस की अवधि के लिए वर्षों में वृद्धि हुई है दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस में, तो ये गलत है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी, कथन एक तो सही है लेकिन कथन दो जो है वो गलत है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा जो है वो कथन है वो सही है। तो यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनपी 2020 में उल्लिखित उस शिक्षा सुधारों के लिए कार्यान्वयन निकाय है। तो आंसर जो हो जाएगा केवल डी सही है, बाकी जो दो स्टेटमेंट हुए वो गलत है। आर्थिक सर्वेक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा जो हमारा कथन है वो सही है। तो इसमें भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार के मार्गदर्शन में तैयार किया गया है, ये तो सही है। यह भारत की जीडीपी वृद्धि, मुद्रास्फीति दर और प्रक्षेपण विदेशी मुद्रा भंडार और व्यापार घाटे पर एक दृष्टिकोण देता है, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा सी, केवल एक और तीन सही है। मेकोंग नदी निम्नलिखित में किस देश से होकर बहती है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, चीन, म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम से।
कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कितने कथन गलत है हमें ये बताइए। तो ये तीनों जो कथन है वो तीनों क्या है, वो गलत है। आंसर जो हो जाएगा वो सी, एक दो और तीन जो तीनों कथन गलत है। अगला है, निम्नलिखित में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने संयुक्त रूप से कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन की स्थापना की? और इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ और खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ओ। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये था eduteria बुक में दिया हुआ NCERT Practice Set। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।